हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब दोस्तों? चंद्र ग्रहण सदी का सबसे लंबा चंद्र ग्रहण 104 साल के बाद आ रहा है। बहुत ही डरावना माना जा रहा है, माना जाता है बहुत ही अशुभ है और साथ ही साथ जो कुंवारे लड़के लड़कियां हैं उन्हें तो बिल्कुल भी ये ग्रहण नहीं देखना चाहिए। ग्रहण के वक्त कुछ काम है जिनकी मनाही होती है। 28 जुलाई को सावन शुरू हो रहा है और सावन शुरू होने के पहले 27 जुलाई को सदी का ये सबसे बड़ा चंद्र ग्रहण आ रहा है। हिंदू धर्म में हमारे चंद्र ग्रहण को शुभ नहीं माना जाता और खासकर ग्रहण काल इस बार चार घंटे का रहने वाला है और माना जाता है इस दौरान आपको भगवान की आराधना करनी चाहिए। यहाँ तक कि इस दौरान लोगों को शुभ काम करने से भी रोक दिया जाता है। 27 जुलाई को पड़ने वाला ये चंद्र ग्रहण भारत समेत अफ्रीका, मध्य पूर्व और दक्षिण एशिया में खुली आंखों से देखा जा सकेगा। दोस्तों ध्यान रखें, पर ऐसा माना जाता है कि चंद्र ग्रहण कुंवारों के लिए अच्छा नहीं होता क्योंकि सुंदरता का प्रतीक चंद्रमा श्रापित है और जो भी कुंवारा लड़का या लड़की उसे देखते हैं उनकी शादी के दौरान अड़चने आने लगती है। इसलिए ध्यान रखें, ट्राई करें कि लड़के लड़कियां इस चंद्र ग्रहण को ना देखें। इस दौरान किए गए काम से नुकसान होता है। कोई भी नए काम की शुरुआत आपको इस दौरान नहीं करनी है और ध्यान रखें कि जब चंद्रमा के साथ राहु की युक्ति हो रही है तो ऐसी अवस्था में चंद्र दोष भी लग रहा है और इसी अवस्था को चंद्र ग्रहण भी कहते हैं। और माना जाता है कि इस अवस्था में चंद्रमा पीड़ित होता है और चंद्रमा चूंकि मन का कारक है इसलिए मन में विकार पैदा होने लगते हैं। कुछ और अवस्थाएं होती हैं जिनमें चंद्र दोष आता है, लेकिन जब चंद्रमा पर राहु की दृष्टि पड़ रही हो तो ये सबसे बड़ा चंद्र दोष कहलाता है। और चंद्रमा यदि नीच राशि का हो या फिर नीच ग्रह में हो, अशुभ ग्रह में हो या यूं कहें पाप ग्रहों के साथ हो तो भी चंद्र दोष लग जाता है। चंद्र दोष से जाने अनजाने में कोई ना कोई पीड़ित हो जाता है और ये पीड़ित होने के बाद से ही जातक के जीवन में उथल पुथल मचने लगती है। मनुष्य आशंकित रहने लगता है, भयभीत होता है, लगातार हो रही हानियों से तनावग्रस्त हो जाता है, यहाँ तक कि पारिवारिक जीवन में भी असंतोष भरने लगता है। कई बार तो जीवन साथी से पति पत्नी के लवर्स में, पार्टनर्स में इतने मतभेद बढ़ जाते हैं कि अलगाव की स्थिति पैदा हो जाती है। इसलिए चंद्र दोष ना लगे, इसलिए आपको घर के अंदर रह करके ट्राई करना चाहिए कि ग्रहण को ना देखें। और अगर चंद्र दोष आपकी कुंडली में चंद्रमा वीक में है तो आपको तो बिल्कुल भी नहीं देखना चाहिए। यहाँ तक कि गर्भवती जो महिलाएं हैं उनको भी ये चंद्रमा को नहीं देखना चाहिए और चंद्र दोष से बचने के उपाय करने चाहिए। चंद्र दोष से बचाव के लिए पीड़ित को चंद्रमा के अधिदेवता भगवान शिव शंकर की पूजा करनी चाहिए। साथ ही साथ महामृत्युंजय मंत्र का जप करें, शिव कवच का पाठ करें या सुने और चंद्र दोष को कम करने के लिए ओम नमः शिवाय का मन ही मन जप करते रहे।
इसके अलावा चंद्रमा का प्रत्याधि देवता कौन मानते हैं हम? किसको? जल को मानते हैं। और जल तत्व के स्वामी कौन है? भगवान गणेश। इसलिए गणेश की उपासना से भी चंद्र दोष दूर होता है, विशेषकर जब जब चंद्रमा के साथ केतु युक्ति कर रहा हो। इसके अलावा आप दुर्गा सप्तशती का पाठ करें, महागौरी, महाकाली, महाललिता और भैरव की उपासना करें, इससे भी आपको बहुत बहुत लाभ मिलता है। दोस्तों, आज 27 जुलाई को सदी का सबसे लंबा चंद्र ग्रहण लगने वाला है। पूर्ण चंद्र ग्रहण लगेगा और इसीलिए इस चंद्र को वैज्ञानिकों ने ब्लड मून का भी नाम दिया है। चार घंटे तक चलने वाली है और इस दिन कुछ खास बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए, खासकर चार राशियों पर, मेष पर, सिंह, वृश्चिक और मीन पर ये शुभ माना जाएगा। वहीं कुंभ, तुला, कर्क और वृषभ राशि पर मध्यम प्रभाव छोड़ने वाला है। मकर राशि, मिथुन राशि, कन्या राशि और धनु राशि सावधान रहें, आपके लिए अशुभ हो सकता है, लेकिन शिव की आराधना करें और ये आप, आप इनको अपने अनुकूल बना सकते हैं। चंद्र ग्रहण का गोचर के अनुसार अलग-अलग प्रभाव होता है। इस दिन दान पुण्य करें और आप देखेंगे आपके जीवन के बहुत सारे कष्ट दूर होते हैं। अब आपको एक छोटा सा उपाय बता रही हूँ जो चंद्र दोष, ग्रहण के दोष से आपको मुक्ति मिलता है, और वो है एक छोटा सा दान। चंद्र ग्रहण पर आप गरीबों को एक सोने या चांदी या तांबे का नाग ले लें और उसको एक प्लेट में, तांबे की प्लेट ले लें, उसमें काले तिल भर लें और उस तांबे की प्लेट में काले तिल भरने के बाद वो जो चांदी, सोने या तांबे का नाग है उसको आपको उस प्लेट में रख देना है और उसके बाद महामृत्युंजय मंत्र की एक माला का जप करना है। अगर आप खुद नहीं कर सकते, किसी पंडित से करा सकते हैं या फिर ऑनलाइन मैं लिंक दे दूंगी वीडियो के एंड में, आप चाहें तो उससे सुनकर भी 108 मंत्रों की माला करने के बाद उस प्लेट का आपको एज it is ग्रहण के बाद दान कर देना है। आप देखेंगे कैसे आपके जीवन से जो भी चंद्र दोष है, जो भी ग्रहण दोष है आपकी कुंडली आदि में, वो दूर हो जाते हैं। ग्रहण में बात आती है कि इंसान को क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। सबसे ज़्यादा तो संयम रख करके इस समय जप ध्यान करने से कई गुना ज़्यादा फलों की प्राप्ति होती है। और साथ ही साथ ध्यान रखना है कि 9 घंटे पूर्व आपको भोजन त्याग देना चाहिए, यानी सूतक काल लग जाएगा। 9 घंटे पहले आपको जितनी खाने का सामान है घर पर, सब पर कुशा घास या तुलसी आप रख दें और उसके बाद भोजन का त्याग करना चाहिए। लेकिन आप बच्चे हैं, प्रेग्नेंट हैं या बूढ़े इंसान हैं तो आपको खाना अलाउंस है, तो भी आपको कम से कम डेढ़ घंटे पहले भोजन ग्रहण के पहले त्याग देना चाहिए। ग्रहण भेद के पहले जिन पदार्थों में भी कुश या तुलसी की पत्तियां डालते डाली जाती है वो पदार्थ दूषित नहीं होते हैं, खासकर पके हुए अन्न में ये ज़रूर डाल देना चाहिए। इसके बाद जो भी आपने एक्स्ट्रा अन्न पका के रखा हुआ है, कच्चे फ्रूट्स की, वेजीज की बात नहीं कर रही हूँ, जो भी पका हुआ अन्न आपने रखा हुआ है उसको आपको गाय, कुत्ते आदि को डालकर नया भोजन बना करके खाना चाहिए।
ग्रहण भेद के प्रारंभ में तिल या कुश मिश्रित जल को उपयोग में लाना बंद कर देना चाहिए और ग्रहण शुरू होने से अंत तक अन्न या जल लेना निषेध होता है। इस ग्रहण के स्पर्श के समय आपको स्नान, मध्य के समय में होम, देव पूजन और श्राद्ध और अंत में आपको वस्त्र सहित स्नान करना चाहिए। जो भी स्त्रियाँ हैं वो बिना सिर धोए स्नान कर सकती है और ग्रहण पूरा होने पर सूर्य या चंद्र जिसका भी ग्रहण होता है उसका शुद्ध प्रतिबिंब देखकर ही आपको भोजन करना चाहिए। यानी जब चंद्रमा का ग्रहण है तो चंद्र आपको शुद्ध होने के बाद स्नान करके चंद्रमा को एक लोटा जल आप अर्घ दे दें, उसके बाद ही आपको भोजन करना चाहिए। ग्रहण काल के दौरान आपने जो भी वस्त्र आदि पहने हुए हैं या बिछावन है आपका, जो चादर, तकिया, खोली वगैरह ये सब है, ये सभी चीज़ें आपको हटा देनी चाहिए और जल में उसको निकाल देना चाहिए। ध्यान रखें, निचोड़ना नहीं चाहिए, सिर्फ पानी उसका निकाल देना है आपको, गंदा पानी, और फिर बाद में जब उसका पानी निकल जाए आप चाहें तो बाद में उसको सोप से धो सकते हैं। ग्रहण के स्नान में कई लोगों की आदत क्या होती है, मंत्र बोलते हुए स्नान करते, कोई भी गंगे च यमुने च सरस्वती या कोई भी हर हर गंगे आदि, पर ग्रहण के स्नान में कोई भी मंत्र नहीं बोलना चाहिए। मंत्र दूषित हो जाते हैं और ग्रहण के स्नान में गर्म जल की अपेक्षा ठंडा जल, ठंडे जल में भी दूसरे के हाथ से निकाले हुए जल आपको नहीं लेने चाहिए। ट्राई करना चाहिए अपने हाथ का निकाले हुए जल से ही स्नान करें। कई लोग क्या होता है, बोलते हैं कि सब लोग एक दूसरे को छू चुके हैं और फिर कहते हैं कि तुम मुझे टॉवल दे दो, तुम मुझे पानी मेरा रख दो, मैं नहा लेता हूँ। ऐसा नहीं करना है। खुद से नल से लेकर के नहाएं या शावर से नहाएं, डायरेक्ट पानी में आपको नहाना चाहिए। और जो भी वस्त्र आपको बाद में पहनने हैं नहाने के बाद, उसको आपको ग्रहण के पहले ही अलग करके रख देना चाहिए। ध्यान रखें, गंगा हो, समुद्र हो आदि में जल बहुत ही पवित्र माना जा सकता, माना जाता है, तो अगर पॉसिबल हो तो इन जगहों पर आपको सरोवर में, नदी में, समुद्र आदि में स्नान करना चाहिए। ग्रहण के दौरान गायों को घास देना, पक्षियों को अन्न देना, जरूरतमंदों को वस्त्र दान देना, ये अनेक गुणा पुण्य प्राप्त होने की चीज़ बताई गई है। ग्रहण के दिन आपको ध्यान रखना चाहिए कि जो भी पत्ते हो, तिनके हो, लकड़ी हो, फूल हो, ये सभी चीज़ें नहीं तोड़नी चाहिए और दंत मंजन इस दिन नहीं करना चाहिए। जो भी सुई सुई हो, नुकीली चीज़ें हों, इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। ग्रहण के समय ताला खोलना, सोना, मलमूत्र का त्याग करना, मैथुन करना और भोजन करना, ये सभी कार्य वर्जित माने जाते हैं और कोई भी शुभ और नया कार्य आपको नहीं करना चाहिए। जो भी गर्भवती महिलाएं हैं, इनको विशेष रूप से ग्रहण का ध्यान रखना चाहिए।
आ, सबसे पहले तो इनको एक नारियल लेकर के गोद में या कोई भी फल ले लें, उसको लेकर के गोद में बैठें और भगवान का ध्यान करें, मेडिटेशन करें। सोना भी वर्जित बताया गया है और अगर उनको वॉशरूम वगैरह जाना है या भोजन करना है तो आप कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखना है चाकू हुआ, कोई भी नुकीली चीज़ें हुई, यहाँ तक कि बाथरूम का जो हैंडल होता है उसको भी आपको नहीं पकड़ना चाहिए। जब भी आपको बाथरूम जाना है लकड़ी को पुश करके जाएं या फिर किसी और को बोल दें कि बाथरूम आपके लिए खोलने के लिए, नल आदि आपको नहीं छूने हैं। गंगा जल अगर पास में हो तो चंद्र ग्रहण में एक करोड़ गुना फल की प्राप्ति होती है। और ग्रहण के समय अपने गुरु मंत्र, इष्ट मंत्र, भगवत नाम, इन सब का जप जरूर करें। ना करने से मंत्र को मलिनता प्राप्त होती है। ग्रहण के दौरान कभी भी दूसरे का दिया हुआ अन्न आपको नहीं खाना चाहिए, नहीं तो सारा पुण्य नष्ट हो जाता है। और भूकंप और ग्रहण के दौरान पृथ्वी को खोदना नहीं चाहिए। रोग भय के कारण इस दौरान चंद्रमा को नहीं दे-, देखना चाहिए और चंद्र ग्रहण लोगों पर खासा गहरा असर डालता है। खग्रास चंद्र ग्रहण है, यानी कि पूर्ण चंद्र ग्रहण है और विशेषकर गर्भवती महिलाओं के लिए तो बेहद ही अशुभ है। इसका असर 108 दिनों तक रहता है, जिससे गर्भवती महिला के शिशु को हानि हो सकती है। गर्भवती महिलाओं को इस दिन घर में रह करके ओम क्षीर पुत्राय विद्महे अमृत तत्वाय धीमहि तन्नो चंद्र प्रचोदयात, इस मंत्र का जप करना चाहिए। इससे ग्रहण का नकारात्मक प्रभाव महिला पर और शिशु पर नहीं पड़ता। ग्रहण के समय कैंची आदि के प्रयोग करने की मनाही होती है, क्योंकि इससे माना जाता है शिशु के होंठ कट जाते हैं और इस दौरान महिलाओं को बिल्कुल भी नहीं सोना चाहिए अनटिल अनलेस बहुत ज़्यादा तबीयत खराब ना हो, आप सोएं नहीं। और साथ ही साथ आप पूरे टाइम, अ, अ, जो भी आपको मंत्र मैंने बताए हैं उसका जप करें और ग्रहण पूर्ण होने के बाद स्नान करने के बाद ही कोई चीज़ आपको छूना चाहिए। ध्यान रखें, बहुत ही खूबसूरत चंद्र ग्रहण आ रहा है पर बहुत ही कठिन चंद्र ग्रहण है। इस दौरान सभी लोगों को बहुत बहुत सावधानी रखने की ज़रूरत है। बहुत सालों के बाद ऐसा कड़ा चंद्र ग्रहण आ रहा है जो कि चार घंटे चलने वाला है और सभी लोगों को इस दौरान सावधानी रखने की बेहद आवश्यकता है। अपने सभी फ्रेंड्स, फैमिली, मम्मी पापा, भाई बहन, बच्चे, सभी लोगों से इन वीडियोज़ को ज़रूर शेयर करें, क्योंकि हमें नहीं पता कौन सी वीडियो कब किसकी लाइफ बदल दे। Love you all friends, take care, जय माता दी। सब्सक्राइब करके रखें ताकि आप और मैं आने वाले वीडियोस के थ्रू कनेक्टेड रहें। Love you all, take care, जय माता दी, बम बम भोलेनाथ की।